international cricket council यानी ICC ने वनडे वर्ल्ड कप के 2023 फाइनल और दूसरे सेमीफाइनल सहित छह मैचों की पिचों को औसत रेटिंग दी है, जिसमें पांच मैच भारत के हैं। वनडे वर्ल्ड कप का फाइनल 19 नवंबर को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच अहमदाबाद में खेला गया था। वहीं दूसरा सेमीफाइनल कोलकाता में ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेला गया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ICC ने फाइनल के अलावा भारत के खेले गए चार अन्य मैचों को भी औसत रेटिंग दी है, जिसमें 8 अक्टूबर को चेन्नई में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, 14 अक्टूबर को अहमदाबाद में पाकिस्तान के खिलाफ, 29 अक्टूबर को लखनऊ के इकाना स्टेडियम में इंग्लैंड के खिलाफ और 5 नवंबर को कोलकाता में साउथ अफ्रीका के खिलाफ मैच शामिल है। अहमदाबाद में टीम इंडिया ऑस्ट्रेलिया से हारी थी, वहीं पाकिस्तान से जीत हासिल की थी। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेले गए फाइनल मैच में भारत को ऑस्ट्रेलिया से हार का सामना करना पड़ा था। इस मैच में ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग चुनी थी। भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए सभी विकेट खोकर 50 ओवरों में निर्धारित 240 रन बनाए थे। इस मैच में शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर और सूर्य कुमार यादव कुछ खास नहीं कर पाए थे, लेकिन कप्तान रोहित शर्मा ने सैंतालीस की पारी, कोहली ने चौवन और केएल ने छियासठ रन बनाए थे। वहीं ऑस्ट्रेलिया ने चार विकेट खोकर 241 रन का टारगेट आसानी से हासिल कर लिया था। फाइनल से पहले इस पिच पर भारत ने 14 अक्टूबर को पाकिस्तान के खिलाफ भी मैच खेला था, जिसमें भारत को सात विकेट से जीत मिली थी। फाइनल से पहले इस पिच को लेकर ऑस्ट्रेलिया के कई पूर्व क्रिकेटरों ने सवाल उठाए थे, पर फाइनल से एक दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऑस्ट्रेलियाई कप्तान ने इस पिच को बेहतर बताया था। ICC ने कोलकाता के ईडन गार्डन्स में खेले गए दूसरे सेमीफाइनल मैच के पिच को भी औसत रेटिंग दी है। यह मैच ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के बीच खेला गया था। ऑस्ट्रेलिया ने साउथ अफ्रीका को तीन विकेट से हराया था। वहीं इस स्टेडियम में पांच नवंबर को भारत और साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले गए मैच में पिच की रेटिंग ICC ने औसत ही दी है। इस मैच को भारत ने दो रनों से जीता था। भारत ने पहले टॉस जीतकर इस पिच पर बल्लेबाजी करते हुए पांच विकेट के नुकसान पर 326 रन बनाए थे। इसके जवाब में साउथ अफ्रीका की पूरी टीम 27.1 ओवरों में तिरासी रनों पर ढेर हो गई थी। ICC ने अहमदाबाद, कोलकाता के अलावा लखनऊ और चेन्नई में भारत के खेले गए सभी मैचों को पिच को औसत ही बताया है। एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेले गए लीग मुकाबले में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को छह विकेट से हराया था। वहीं मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम भारत और न्यूजीलैंड के खिलाफ 15 नवंबर के खेले गए पहले सेमीफाइनल मैच की पिच को ICC को क्लीन चिट दे दी है। इस पिच को लेकर काफी सवाल इंटरनेशनल मीडिया में उठाए थे। इंटरनेशनल मीडिया ने बीसीसीआई और टीम इंडिया पर पिच चेंज करवाने का आरोप भी लगाया था। हालांकि ICC ने इस पर सफाई दी थी कि जिस पिच पर भारत और न्यूजीलैंड के बीच सेमीफाइनल मैच खेला जाना था वह पहले से तय था।